नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Abhay Singh fearless world में स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ लर्निंग पिरामिड के बारे में। आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए होंगे और आप हमेशा वीडियो देखते होंगे और आपका एक ही एम है कि जितना ज़्यादा मैं सीखूँ यहाँ से और अपने कामों में लेके आऊँ। तो ये जो सीखने का है ना, इसके किस चीज़ से कितना ज़्यादा आप सीखेंगे इसके भी एक तरीके हैं। यानी कि आप कम समय में भी ज़्यादा कुछ सीख सकते हैं, लेकिन ये डिपेंड करता है कि आप कौन सा मेथड यूज़ कर रहे हैं। तो अगर आप गूगल सर्च करते हैं तो आपको एक मिलेगा जिसका नाम है लर्निंग पिरामिड। मैंने ये प्रिंट किया हुआ है। आप जैसे ही गूगल सर्च करेंगे लर्निंग पिरामिड तो आपको आएगा, ये है नेशनल ट्रेनिंग लेबोरेटरीज़ के द्वारा रिसर्च किया गया है, जिसमें ये बताया गया है कि अगर आपको सीखना है तो कौन से पॉइंट पे आपको ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। जैसे कि हम लोग क्या करते हैं, जब सीखते हैं तो लेक्चर अटेंड करते हैं। जैसे अभी आप क्या कर रहे हैं, मैं आपको लेक्चर दे रहा हूँ, आप सीख रहे हैं, तो इसमें आप ज़्यादा नहीं सीख सकते। इसमें आप केवल पाँच परसेंट, मैं जितनी बातें बताऊँगा उसकी पाँच परसेंट ही आप चीज़ों को सीख सकते हैं। लेकिन अगर आप रीडिंग करते हैं तो रीडिंग में आप दस परसेंट सीख पाते हैं। और वही आप जो है ऑडियो विजुअल में आपको कोई वीडियो दिखाऊं बगल में और फिर मैं आपको बताऊं तो इसमें आप जो है बीस परसेंट सीख सकते हैं। अगर मैं कुछ करके दिखाता हूं, जैसे मान लेते हैं सेफ्टी बेल्ट पहनना है, कैसे पहनना है, ये मैं आपको करके दिखाता हूं। अगर फॉल बैक अरेस्टर यूज़ करना है, कैसे यूज़ करना है, मैं आपको दिखाता हूँ। फायर एक्सटिंग्विशर यूज़ करना है, मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो इसमें आप जो डेमोन्स्ट्रेशन में आप ओनली थर्टी परसेंट सीख पाते हैं। और जब आप डिस्कशन करते हैं, मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूँ, आप अपना डाउट पूछो, इस तरह से जब हम ग्रुप में मिलकर डिस्कशन करते हैं ना, तो हम लोग जो है आपको हम लोग 50 परसेंट चीज़ों को सीख पाते हैं। और अगर हम जब कुछ प्रैक्टिकल करते हैं, जैसे आपको फायर एक्सटिंग्विश करना है, आग बुझाना है, मैं आपको एक फायर बॉटल दिया और आप बुझाओ, जब ये काम आप करोगे ना तो इसमें आपको 75 परसेंट आप सीख जाते हो जब हम प्रैक्टिकल डूइंग करते हैं तो। और सबसे लास्ट जो आता है वो है टीच अदर्स, यानी कि इसमें आप 90 परसेंट सीख जाते हो, यानी कि जब आप किसी को पढ़ाते हो। तो मैंने भी जब ये चैनल ओपन किया था, मेरा एक ही एम था कि मैं खुद सीखूं और दूसरे को सिखाऊं, जिससे कि मेरा तो ज़्यादातर, मेरा तो डेवलपमेंट आप देख रहे हैं कि मेरा 90 परसेंट डेवलप हो रहा है, जबकि आप लेक्चर सुन रहे हैं तो मात्र आपको पाँच से दस परसेंट आपको मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं मेरा ज़्यादा फ़ायदा है। तो इसीलिए मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि अगर आप अपने साइटों पर टूल बॉक्स टॉक करवाते हैं, ट्रेनिंग करवाते हैं, जितना ज़्यादा हो सके तो कराइए। ये उनके फ़ायदे के लिए नहीं, आप अपने खुद के फ़ायदे के लिए। अगर आप किसी चीज़ को सीखना है तो दूसरे को सिखाइए, आप पढ़िए, कंसेप्ट बनाइए, सिखाइए। जितना उन चीज़ों को आप सिखाते हैं उतना खुद ज़्यादा सीखते हैं। यानी कि अगर आप लेक्चर दे रहे हैं तो अगला जो है पाँच से दस परसेंट सीख रहा है, जबकि आप कितना सीख रहे हैं, नाइन्टी परसेंट। यानी कि आपका नाइन्टी परसेंट कंसेप्ट अच्छा है उस टॉपिक पे, तब आप किसी को पढ़ाने जा रहे हो। तो इस तरह से आप देख रहे हो कि अगर आपको कुछ सीखना है, और ऑब्वियस बात है कि हमारे चैनल पर जब आप आए हो तो कुछ ना कुछ यहाँ सीखने के लिए ही आए हो, और अगर आपको सीखना है तो देन आप सीखो और किसी को सिखाओ। जितना टीच करोगे उतना ही ज़्यादा आपका कंसेप्ट बनेगा और उतना ही लॉन्ग लास्टिंग होगा आपके दिमाग में।
तो I hope जो है आपको ये लर्निंग पिरामिड के बारे में पूरा पूरा समझ में आ गया होगा। तो सबसे कम जो इफेक्टिव होता है वो लेक्चर, और सबसे ज़्यादा इफेक्टिव जो होता है वो है आप किसी को पढ़ाते हो तो। तो मैं बोलूँगा हमेशा पढ़ाने के साथ में जाओ, सीखो और सिखाओ। दोस्तों, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब करें। आपके एक लाइक से हमें बहुत ही मोटिवेशन मिलता है, जिससे मैं नए नए टॉपिक पे वीडियो बनाने के लिए प्रेरित होता हूँ। आप हमारे वीडियो को ऐसे ही प्यार देते रहें, जिससे कि मैं आपको नए नए टॉपिक से अवगत कराता रहूं और ऐसे ही आपके लिए एक अच्छी अच्छी वीडियो लाता रहूं। तो मिलते हैं अगले ही ऐसे ही नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।